रत्न को भारत रत्न केंद्र सरकान ने पूर्व पीम नरसे महा राव और चौधरी चरन सिंग और वैज्ञानिक MS स्वामिनाथन को भारत रत्न देने का अलान किया है रालोट के मुखिया जोयन्त सिंग ने अपने दादा चौधरी चरल सिंग भारत रत्न दिये जाने पर खुशी साहिर की है उन्होंने पिया मोदी की पोस्ट को री पोस्ट करते हुए लखा दिल जीत लिया केंद सरकार ने तीन बड़ी हस्तियों को भारत रत्न का एलान किया है पूरू पियम, नरसिमहराव, चौधरी चरन सिंग और वैज्यानिक MS स्वामिनाथन को भारत रत्न देने का एलान किया गया है पियम मोदी ने खुध एक्स पर पोस्ट करते हुए इसकी जानकारी दी एक साथ तीन भारत रत्न, चौधरी चरन सिंग, पूरू पियम, नरसिमहराव, पूरू पियम, MS स्वामिनाथन, कृशी वैज्यानिक पियम मोदी ने चौधरी चरन सिंग को याद करते हुए अपने एक्स अकाउंट पर पोस्ट कर कहा हमारी सरकार का ये सौभाग्य है कि देश के पूरू प्रधान मंतरी चौधरी चरन सिंग जी को भारत रत्न से सम्मान क्या जा रहा है ये संबान देश के लिए उनके अतुलन्य योगदान को समर्पित है उन्होंने किसानों के अधिकार और उनके कल्यान के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया था उत्रप्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हो या देश के क्रहमंत्री और यहां तक की एक विधायक के रूप में भी उन्होंने हमेशा राष्ट निर्मान को गती प्रदान की है व्यापातकाल के विरोध में भी डट कर खड़े रहे हमारे किसान भाई बहनों के लिए उनका समर्पन भाव और एमेचेंसी के दोरा लोकतंत्र के लिए उनकी प्रतिपतिता पूरे देश को प्रेरित करने वाली है दरसल रालोट के मुख्या जैन सिंग के दादा और किसानों के मसीहा और पूरोध प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंग को काफी समय से भारत रतने देने की मांग उठ रही दी पीम के एलान पर जैन चौधरी ने पोस्ट करते हुए लिखा दिल जीत लिया नरसिमहा राव को लेकर पीम का पोस्ट वहीं कॉंग्रस नेता और पूरोध प्रधानमंत्री नरसिमहा राव को भारत रतन देने का एलान करते हुए पियम मोदी ने कहा ये बताते हुए खुशी हो रही है कि हमारे पूरो प्रिधान मंत्री श्री पीवी नरसिमहाराउ को भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा एक प्रतिष्टित, विध्वान और राचनेता के रूप में नरसिमहाराउ ने वभिन पदो पर रहते हुए शानदार तरीके से भारत की सेवा की उन्हें आंदर प्रदेश के मुख्य मंत्री, केंद्रिय मंत्री और कई वर्षों तक संसद और विधान सभा सदस्य के रूप में किये गए कारियों के लिए सम्मान रूप से याद किया जाता है उनका दूरदर्शी नित्रित्व भारत को आर्थिक रूप से उन्नत बनाने देश की संब्रद्धी और विकास के लिए एक ठोस नीव रखने में सहायक था पियम मोदी ने आखे लिखा कि प्रधान मंत्री के रूप में नर्समहा राव का कारिकाल महत्पून कदम उठाने के रूप में जाना जाता है जिन्होंने भारत को वैश्विक बाजार के लिए खोल दिया जिससे आर्थिक विकास के एक नए युग को बढ़ावा मिला इसके लावा भारत की विदेश नीती, भाषा और सक्षा छेत्रों में उनका योगदान एक ऐसे नेता के रूप में बहुमुखी विकास को रेखांकित करता है जिन्होंने ना केवर महतुपुन बदलाओ के माध्यम से भारत को आगे बढ़ाया, बलकि इसकी सांस्कृतिक और बौधिक विरासत को भी सम्रद्ध किया स्वामी नाथन ने भारती कृशी को बदल दिया, मोधी प्रख्यात वैज्यानिक डॉक्टर एमेस स्वामी नाथन को याद करते हुए, पियम मोधी ने लिखा ये बेहत खुशी की बात है कि भारत सरकार क्रिशी और किसानों के कल्यान में हमारे देश में उनके उलेखनी योगदान के लिए डॉक्टर एमेल स्वामी नाधन जी को भारत रत्न से सम्मानित कर रही है उन्होंने चुनाती पून समय के दोरान भारत को कृशी में आत्मिन नर्भरता हासल करने में महत पून भूमी का निभाने और भारती कृशी को आधुनिक बनाने की दिशा में उत्कृष्ट प्रियास की आज देश के लिए बहुत बड़ा दिन है मेरे लिए भावक पल है यह यादगार पल है समर्णिय है मैं भारत की माम हीम राष्टपती जी को भारत सरकार को और विशेश तोर पर पधान मंत्री दारिद्र मोदी जी को क्योंकि उनके विजन का हिस्सा है जो उन्होंने निड़ने लिया भारत रत्म से नवाजा है तीन अवार्ड दिये गए हैं खासतोर से जोधी चरंग सिंगी को जो सम्मानिक किया है बहुत बड़ा संदेश पूरे देश में गया है देश की भावनाएं इस सरकार के इस फैस करता हूं जो आज मुखेदारा में लोग नहीं है उनकी हिम्मत बढ़ाने का फैसला आज भारत सरकार ने लिया है खासकर किसान उनको अपना परिवार का सदर से मानते थे पूरे देश के किसानों में हर्सोलास की लहर है चारों तरफ से बढ़ायां सुबकामनाय पराप्त ह रही है मैं ऐसे अवसर पर मानि प्रदानुती नरेंद मोदी जी का हर्दे से आभाल पकट करता हूं और पूरे किसान समाज को पूरे देश के किसानों को खासकर उत्तर प्रदेश के किसानों को बहुत बहुत बधायां और सुपकामनाय चाओदी चान सिंग जी के योगधा पर मेरे लिए बहुत ही प्रसंदा का विशे हैं चुकि मैं प्रस्षी मुत्रप्रदेश मुझफवनगर हापूर बाधपद बढ़ा पुलन शेयर मेरेट यह जो दिए जाने पर समुचा ग्रामीन भारत असली भारत गुबर्वानती थे और इस प्रसंदा के लम्हे को वो बहुत जोस खरोस के साथ सेलिबरेट कर रहा है मैं भारत सरकार की सरहना करना चाहता हूँ कि उन्होंने भारत माता के जो ग्रामीन पुत्र हैं उनको इतना बड़ा सम्मान दिया जो नीव है वो भारत में डाली कि असली भारत को सही सम्मान देने के लिए वो बढ़ाई के पातर हैं मैं इसमें अपनी उपलब धी मानता हूँ क्योंकि अभी तीन-चार दिन पहले मैंने ये पारलेमेंट में उठाय था कि चौधरी चरन सिंग जी को मानेवर कासी राम जी को विजया सिंग पतिक जी को राजेश पाइलेट जी को और बाबा महंदर सिंग टिकेट को भारत रतन का अवार्ड दिया जाना चाहिए तो कम से कम एक सुरुआत हुई और किसानों के मसीहा किसानों के देवता चौधरी चरन सिंग जी को ये भारत रतन की ये जो एवार्ड है वो पहले ही मिलना चीए था अगर कॉंगरेश की सरकारों के समय में नहीं मिला और आज मिला है तो ये देश के लिए देश के किसानों के लिए पिछले समाज के लिए एक बहुत ही बड़ी बात है। बूरो रिपोर्ट नेट्वर्क 10.